नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope all is well. आज हम स्टार्ट करेंगे next topic that is on the development of the cooperative society in the world. इससे पहले हम डिस्कस कर चुके हैं cooperative सोसाइटी क्या होता है। ये आपका सिलेबस का पार्ट है, historical perspective of cooperative involvement. इसमें हमने डिस्कस किया है cooperative सोसाइटी क्या होता है, why there is a need of cooperative society. उसके बाद हमने डिस्कस किया था why, what is the origin of the cooperative society, कहाँ से ओरिजिन हुआ था, तो एक्चुअल में यूरोप से हुआ था। तो वही यूरोप के बारे में हमने डिस्कस किया था कि कहाँ कहाँ से, और इसके अलावा हमने डिस्कस किया था कौन कौन से मेन थिंकर थे जिनका आइडिया था cooperative सोसाइटी का, वो हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करेंगे डेवलपमेंट में। डेवलपमेंट में हम रॉसडेल प्रिंसिपल ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और आज पढ़ेंगे सिर्फ आईसीए प्रिंसिपल, जो कि रॉसडेल प्रिंसिपल के बेस पे ही है, लेकिन इससे एमसीक्यू निकलते हैं, इसीलिए इसको इंपॉर्टेंट है पूरा फुल डिटेल में डिस्कस करना। ओके, let us discuss. ये है स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट। इससे पहले हमने रॉसडेल प्रिंसिपल पढ़ लिया है, हमने आईसीए प्रिंसिपल 1937 भी पढ़ लिया है, और ये आज पढ़ेंगे आईसीए प्रिंसिपल 1995। ये ऑलमोस्ट अगर एक बार आपने प्रिंसिपल याद कर लिए तो सिमिलर प्रिंसिपल हैं, इसलिए ध्यान दें कि एक बार प्रिंसिपल किसी एक के याद कर दें, ठीक है। आज की डेट में जो इंडिया में अडॉप्ट किए जाते हैं प्रिंसिपल वो यही है आईसीए प्रिंसिपल 1995, और जे एंड के में cooperative सोसाइटी के एक्ट हैं उसमें भी यही प्रिंसिपल अडॉप्ट किए गए हैं मोस्टली। ओके, अब इसमें इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि आईसीए प्रिंसिपल जो हैं ये है क्या। ICA means international cooperative alliance. Alliance मतलब हो गया, अलाई अलायंस मीन्स हो गया कि बहुत सारे लोग जुड़ के इन्होंने कोऑपरेटिव इंटरनेशनल लेवल पे उद्घाटन किया, और ये क्या है, क्या बॉडी है, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। International cooperative alliance is a NGO, non government organisation, cooperative federation और more precisely a cooperative union representing cooperative and the cooperative movement world wide. World wide जो है cooperative मूवमेंट और कोऑपरेटिव्स को रिप्रेजेंट करती है इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस। ये कब फॉर्म हुई थी ये आपको पता होना चाहिए। It was founded in 1895 to unite, represent and serve the cooperatives world wide. Okay, कब? जब भी आएगा फॉर्म तो आपने एमसीक्यू के लिए याद रखना 1895। इसके बाद किसने आ, क्या किसका आइडिया था एक्चुअल में और आ, किसने बनाई थी ये? ICA formed in 1895 by E V Nell, Edward Owen Greening in London during the first cooperative congress. The concept किसने दिया था? ये इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस का कंसेप्ट दिया था चार्ल्स जिडे या गिडे जो भी है प्रोनाउंसिएशन। ओके, इसके बाद आ गया 1982 में आईसीए ने अपना जो हेडक्वार्टर है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। आईसीए ने जो हेडक्वार्टर था वो लंदन इंग्लैंड से शिफ्ट किया जिनेवा स्विट्जरलैंड में। फिर इसके बाद 2013 में, ये रिसेंट वाला है, हेडक्वार्टर जो है आज की डेट में जो शिफ्ट हुआ है Brussels in Belgium, Belgium. Okay, जब भी आएगा कि हेडक्वार्टर ऑफ आईसीए तो आपने ये याद करना है ब्रसल इन बेल्जियम आज की डेट में। ओके, इन दिसंबर 2009 में द यूनाइटेड नेशंस, ठीक है, declare 2012 as a international year of cooperative. तो ये भी पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल ईयर ऑफ कोऑपरेटिव कब से डिक्लेयर हुआ था, वो 2012 में हुआ था। ICA represent 313 cooperative federation and organisation in 109 countries. Okay, अब ये आईसीए किसके बेस पे बना था? ये बना था रॉसडेल प्रिंसिपल के बेस पे। ओके, जो हमने, अ, लास्ट लेक्चर में पढ़ा था। ICA is also called as the leader of the cooperatives in the world, leaders, leaders of the cooperatives in the world भी बोला जाता है। आज की डेट में इनका प्रेजेंट जो, अ, चेयरमैन है, चेयरमैन नहीं प्रेसिडेंट जो है इनका आईसीए का, वो एरियल गोरेको है। तो ये भी पता होना चाहिए कि प्रेसिडेंट कौन है। अब इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है, सबसे पहले आपका कि फुल फॉर्म पता होना चाहिए कि आईसीए की फुल फॉर्म क्या है, इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस। दूसरी बात यह है कि ये कब फाउंड हुआ, 1895। इसके बाद क्या याद करना है आपने, हेडक्वार्टर जो है कब शिफ्ट हुआ, ये 2013 में, ये ब्रसल इन बेल्जियम है। ओके, इसके बाद याद करना आपने कि इंटरनेशनल ईयर ऑफ कोऑपरेटिव कब से स्टार्ट हुआ, 2012 से। ओके, इसके बाद ICA is also called as leader of cooperative in the world और करंट जो प्रेसिडेंट है वो एरियल गोरेको, गोरेको हैं। ये इतना बेसिक आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा theme of the international day of cooperative 2021 का क्या है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए याद कर देना। Rebuild better together is the theme of the international cooperative 2021 का। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस टाइप क्या है, कोऑपरेटिव फेडरेशन है, फाउंडेड कब हुई 1895 में, हेडक्वार्टर कहाँ, ब्रसल बेल्जियम में, एरिया सब ग्लोबल लेवल पे ये काम करती है। की पीपल मतलब हो गया कि प्रेसिडेंट कौन है, एरियल गोरेको, और मेंबर कितने हैं, 313 फेडरेशंस। अब इसमें आईसीए इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस में प्रिंसिपल में जो अमेंडमेंट आई 1995 में, ठीक है, यही आज की डेट में हर कंट्री जो है इसको मानती है। The most recent revision of cooperative principle was adopted by the International Cooperative Alliance in 1995, ठीक है। The International Cooperative Alliance Congress held in Manchester England on September 23 of 1995 adopted the 7 principle. इन्होंने क्या किया, ICA प्रिंसिपल 1995 में अमेंडमेंट लाई, उसमें क्या किया, सेवन प्रिंसिपल को अडॉप्ट किया गया, वो जो कि मैनचेस्टर में हुई इनकी कांग्रेस। ठीक है, congress means group of peoples जो है आए और उन्होंने ये सेवन प्रिंसिपल अडॉप्ट किए। ठीक है, आपने जो कोऑपरेटिव की डेफिनेशन पढ़ी होगी जो आज की डेट में वर्ल्ड वाइड मानी जाती है, वो ये डेफिनेशन है और ये आईसीए ने दी है। ओके, तो ये कॉमन रहती है, डेफिनेशन तो सेम रहेगी, आप एक बार याद कर लो। यही आपकी इंडियन एक्ट में भी है, मतलब इंडियन पार्लियामेंट ने जो एक्ट पास किया है जब आप पढ़ोगे वो भी सेम है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी सेम डेफिनेशन है। इसके अलावा अगर आप जे एंड के के कोऑपरेटिव सोसाइटी के रूल्स या एक्ट पढ़ोगे उसमें भी सेम डेफिनेशन है। ठीक है, J and K cooperative department देखोगे वहीं भी आपको ये डेफिनेशन मिलेगी। तो ये कॉमन डेफिनेशन है, ये सब सेम रहेगी। The definition of cooperative as adopted by the International Cooperative Congress in 1995 now universally accepted as a, क्या बोलेंगे, कोऑपरेटिव सोसाइटी किसको बोलेंगे, जो इंटरनेशनल कोऑपरेटिव अलायंस बोलते हैं, वो बोलते हैं cooperative is an autonomous association of the persons united, united voluntarily to meet their common economic, social, cultural needs and aspiration through a jointly owned and democratically controlled enterprise. तो वही है कि कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन उसको बोलेंगे जो ऑटोनोमस होगी, जिसमें आप मर्जी से आप अपनी वॉलेंटरी, वॉलेंटरी हो गया, अपनी मर्जी से आप कोऑपरेटिव ऑर्गेनाइजेशन में आते हो और जाते हो। मेन मकसद इनका था इकोनॉमिकली स्ट्रांग करना, सोशल और कल्चरली स्ट्रांग करना और डेमोक्रेटिकली होनी चाहिए। और मेन था इनका कि कोऑपरेटिव इसमें डेमोक्रेटिक करैक्टर लाना है कि by the people for the people, ये इन्होंने मेन स्टार्ट किया। ओके, अब कौन कौन से प्रिंसिपल हैं, सेवन कोऑपरेटिव प्रिंसिपल जो है ये आपने याद ही कर देने हैं, ये याद कर देने हैं सबके सब। ठीक है, सेवन प्रिंसिपल कौन कौन से अडॉप्ट किया आईसीए ने, वो है वॉलंटरी एंड ओपन मेंबरशिप, जो आपने फीचर पढ़ी थी कोऑपरेटिव सोसाइटी की, जो मेरा लेक्चर आया वो देख लें अगर आपने फीचर नहीं पढ़ी है। बाय the way हम अभी पढ़ने वाले हैं, लेकिन ये वही फीचर हैं जो आईसीए ने अडॉप्ट किए, वही कोऑपरेटिव सोसाइटी के भी फीचर या करैक्टरिस्टिक बोल सकते हैं आप। Voluntary and open membership first, democratic member control, member economic participation, then autonomy and independence, provision of cooperative education, training and information, cooperation among cooperatives, concern for the community. These are all principle of the ICA which was adopted during the 1995 Congress Summit. Congress mean group of peoples. Okay. पहला प्रिंसिपल क्या बोलता है, voluntary open membership. Cooperatives are voluntary organisation open to all persons able to use their services and willing to accept the responsibilities of the membership without gender, social, racial, political और रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन। तो समझा है, जो एक, इससे पहले जो रॉचडेल प्रिंसिपल था उसमें था पॉलिटिकल एंड रिलीजियस न्यूट्रलिटी, तो वो इन्होंने फर्स्ट में ही जोड़ दिया है। ठीक है, तो आपने ये याद कर देना, बाकी वाले टेंशन लेनी।
ओके, मतलब क्या वॉलेंट्री होनी चाहिए, ओपन मेंबरशिप होनी चाहिए। वॉलेंट्री मतलब हो गया अपनी मर्जी है, आप कभी ऑर्गेनाइजेशन में आ सकते हो, आपकी मर्जी है, कभी ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ सकते हो। ओपन मेंबरशिप हो गया कि किसी भी कोई भी कास्ट क्रीड कोई मैटर नहीं करेगा। ओके, सेकंड प्रिंसिपल क्या है, डेमोक्रेटिक मेंबर कंट्रोल, मतलब हो गया कि by the people for the people. Okay, cooperative are democratic organisation control by their members who are actively participate in setting their policies and making decision. मतलब हो गया कोई भी डिसीजन Cooperative में लेना होगा तो मेंबर ही डिसाइड करेंगे। Men and women are serving as elected representative are accountable to the membership. In primary cooperative members have equal voting rights, one member equal to one vote. Cooperative at the other levels are also organised in a democratic manner, तो डेमोक्रेटिकली ही माना जाता है। फिर थर्ड प्रिंसिपल है मेंबर इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन, ये आप पढ़ लेना, सेम ही है। ऑटोनॉमी एंड इंडिपेंडेंस मतलब क्या हो गया कि कम से कम Cooperative को इंडिपेंडेंस देनी चाहिए कि खुद ही डिसीजन लें, जो भी करना है उन्हें खुद करना है, पॉलिटिकली इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए। Cooperative are autonomous self help organisation control by their members, और ये कौन कंट्रोल करता है cooperative society को? मेंबर्स ही कंट्रोल करें, ये बोला जाता है principle. If they enter into agreement with other organization including governments or raise capital from external sources, they do so on terms that ensure democratic control by the, their members and maintain their cooperative autonomy. अगर वो कोई भी cooperative organisation गवर्नमेंट के साथ कोई भी एग्रीमेंट करती है, जुड़ती है, तो कम से कम डेमोक्रेटिक कंट्रोल जो है वो मेंबर का रहना चाहिए, वो खत्म नहीं होना चाहिए, और ऑटोनॉमी जो है वो रहनी चाहिए। ओके, फिर आ गया एजुकेशन ट्रेनिंग एंड इंफॉर्मेशन, ये फिफ्थ प्रिंसिपल है। Cooperative provides education and training for their members, elected representatives, managers and employees so that they can contribute effectively to the development for the cooperative. They inform general public, particularly young people and opinion leaders, about the nature and benefits of the cooperation. I think समझ आ गया आपको। Sixth principle, cooperation among cooperatives. Cooperative में भी क्या है, cooperation करना है। Cooperative serve their members most effectively and strengthen the cooperative movement by working together through local, national, regional and international structure के हिसाब से चलते हैं, तो ये करके ही चलना पड़ता है। सेवन्थ, कंसर्न फॉर कम्युनिटी, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ cooperative work for the sustain sustainable development of their community through policies approved by their members. कहने का मतलब हो गया कि एसडीजी आपने पढ़ा होगा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, मतलब हो गया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट डेवलपमेंट मतलब ये हुआ कि जब भी आप cooperative society में डेवलपमेंट करेंगे तो इस तरह से डेवलपमेंट करें कि फ्यूचर जनरेशन को नुकसान ना हो, उनका भी ध्यान देना है, ठीक है। और कोई भी फैक्ट्री सेटअप कर रहे हैं या कुछ और भी कर रहे हैं तो ऐसा करना है कि आने वाली फ्यूचर जनरेशन के लिए भी रिसोर्सेज को बचा पाएँ। I think आपको ये समझ आ गया होगा।
इसके अलावा principle of modern cooperative society जो है वो किसके बेस पे है, तो ये है आज की डेट में जो मॉडर्न cooperative society है इंडिया में, शायद से ये 1990 में जो है ये किसी कमेटी ने रिकमेंड किया था 1990। ये पढ़ेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर उसी पे आ रहा है, इंडिया पे जो cooperative society क्या हो रहा था, ठीक है। Modern cooperative society world wide जो है किस किस के बेस पे बनती है, हमने इससे पहले पढ़ा था रॉसडेल प्रिंसिपल, उसके बाद हमने आईसीए पढ़ा, और it is based on the Rochdale principle and ICA principle, और साथ में आईसीए प्रिंसिपल स्टार्टिंग में वो 1937 वगैरह में आए थे ना, उसके बाद 1966 में, तो इसलिए उन्होंने, अ, मतलब अलग से लिखा है आईसीए प्रिंसिपल। लेकिन आईसीए प्रिंसिपल में अमेंडमेंट भी प्रिंसिपल हुआ, वो अमेंडमेंट जो हुई वो 1995 में हुई, और वो हमने प्रिंसिपल उसके पढ़ लिए हैं। उसमें है ओपन एंड वॉलंटरी मेंबरशिप, ये एमसीक्यू के लिए इतना पूरा याद कर दो। Open and voluntary membership, education, training to members, concern for the community. इसके बाद एक कमेटी उठाई जिसको बोलते हैं DG Karve committee. Karve committee international level पे यही एक कमेटी बैठाई गई थी, और ये कार्वे जो थे डीजी कार्वे, ये जो थे इंडियन पर्सन थे, ठीक है, that doesn't make any difference, but ये कि आपको पता होना चाहिए। इनके जो प्रिंसिपल वो क्या थे, इन्होंने बोला कि ओपन मेंबरशिप होनी चाहिए, वॉलंटरी मेंबरशिप, वही बात बोल रहे हैं जो रॉसडेल में बोली गई है। इन्होंने सिर्फ एक ही बात करी, वो है इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन सरप्लस, ये भी ऑलरेडी था, बट उन्होंने ये बात बोली, याद करना। जो भी इसकी कमेटी के प्रिंसिपल थे वो ऑलमोस्ट सेम है, थोड़ा सा डिफरेंस है, वो पढ़ लें, ठीक है। Open voluntary membership, democratic management, equitable distribution surplus, cooperative education and cooperative among cooperatives. Okay, all these are principle. I hope आपको ये समझ आ गया होगा कि सेवन प्रिंसिपल आपने याद करने ही करने हैं, और आईसीए का ये बेसिक जो है ये आपको आना ही चाहिए। ओके, कि आईसीए जो है आपने इसमें अभी याद क्या क्या करना है। एक तो आईसीए की फॉर्मेशन कब हुई, आईसीए की फुल फॉर्म क्या है, सेकंड नंबर पे किसने आइडिया दिया, और हेडक्वार्टर 2013 में चेंज हुआ है, वो शिफ्ट हुआ है ब्राजील से बेल्जियम, और इंटरनेशनल ईयर ऑफ Cooperative 2012 को बोला जाता है, leader of cooperative in the world ICO को बोला जाता है, और करंट प्रेसिडेंट एरियल गुरेको हैं। थीम क्या था इंटरनेशनल डे ऑफ Cooperative 2021 का, वो था रीबिल्ड बेटर टुगेदर। इसके अलावा आपकी जो Cooperative की डेफिनेशन आज की डेट में मानी जाती है वो आईसीए ने जो है, आईसीए इंटरनेशनल Cooperative अलायंस ने जो अडॉप्ट की थी वो क्या थी, वो सेम है जो हम पढ़ते हैं कॉमनली, और प्रिंसिपल भी सेम रहते हैं, इसलिए इसमें कोई चेंजिंग हम ला नहीं सकते, क्या ही लिखेंगे, प्रिंसिपल जो है वो हैं, ठीक है ना, these are the factual data. Okay, ये सेम रहेगा, कहीं भी पढ़ लो, ठीक है। और इसके बाद मॉडर्न cooperative society तो मैंने बताया, इसमें Rochdale principle, ICA principle, ICA amendment जो 1995 में हुई, और का-, कार्बी कमेटी के सब रिकमेंडेशन लेके मॉडर्न cooperative society को आज की डेट में है, ठीक है। और ये एमसीक्यू कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं। The cooperative society act was passed in the year, तो आपको पता होना चाहिए कि cooperative society एक्ट जो है वो पास कब हुआ। तो कुछ बच्चों ने टेलीग्राम ग्रुप पे ये काफ़ी सारी गलतियां की है, उन्होंने टिक किया है 1904। जब भी 1904 आएगा वो आएगा credit Cooperative society, जब लिखा होगा credit Cooperative society तो उस केस में आपने 1904 टिक करना है। जब भी cooperative society एक्ट आएगा तो आपने 1912 पे टिक करना है, ठीक है, याद हो गया। 1904 वाला आएगा जब Cooperative society act के पीछे लिखा होगा क्रेडिट, तो credit cooperative society जो थी वो 1904 में बनी थी, बट खाली cooperative society act आएगा तो आपने 1912 पे टिक करना। ओके, इसके अलावा, इसके अलावा आ गया the president of cooperative society कौन होते हैं, ऑनर, ऑफिसर, एडवाइजर, एम्प्लॉयज, तो इसमें पता होना चाहिए ऑफिसर होते हैं। Credit cooperative had its origin in, तो जो credit cooperative society है उनका ओरिजिन कहाँ से हुआ था, तो ये जर्मनी से रेफसन मॉडल जो था वो आपको पता ही है, ठीक है। एक रेफसन पढ़ा था, एक सुल्ज पढ़ा था, ठीक है, वो पता होना चाहिए। Cooperative movement was the creation of wrong effect of, क्यों कोऑपरेटिव मूवमेंट चली थी, बनाई क्यों, वो इसलिए बनाई भाई, हमने पढ़ा इतना कि why there is a need of the cooperative movement due to the industrial revolution, तो हमने पढ़ा है, तो सीधा इस पे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन टिक कर देना आपने। इसके बाद first cooperative of Rafson tradition was, तो जो रेफसन ट्रेडिशन की सब सबसे फर्स्ट कोऑपरेटिव बनी थी उसका नाम क्या है, तो I think ये आपने कल भी पढ़ा था, कल नहीं मतलब जो लेक्चर आया था इस पे थॉट पे, ठीक है, पहले लेक्चर आ चुका है उसमें पढ़ा था हमने, तो ये है हैडर्सडॉर्फ लोन सोसाइटी। ओके, फिर इसके बाद who founded, who founded monthly periodical called as the cooperative in 1828, तो ये आपको पता होना चाहिए किसने इसको फाउंड किया था, तो वो थे विलियम किंग। ओके, इसके बाद which are the following are the principle of Robert Owen, तो कौन कौन से प्रिंसिपल थे, ठीक है, abolition of private property, voluntary association, common ownership of the production, तो ये सब थे, ठीक है। और the home land cooperative store movement, तो ये ग्रेट ब्रिटेन में है, कुछ फैक्चुअल डाटा याद करने हैं आपने। ओके, बाकी एमसीक्यू हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट जब एमसीक्यू डिस्कशन स्टार्ट होगी। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जिन्होंने भी पहली बार चैनल पे आए थे उन्होंने काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और ताकि हमें मोटिवेट करते रहें लेक्चर बनाने के लिए, और कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और मिलते हैं दोस्तों के साथ शेयर भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और टॉपिक लेके। अब इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आएगा वो आएगा, नेक्स्ट जो टॉपिक आएगा वो आएगा history of cooperative in the India. इसको काफ़ी डिटेल में पढ़ना है हमने, और ये फैक्चुअल डाटा है लेकिन आपको याद करना है क्योंकि इसके बिना है ही नहीं। इसमें हम सिर्फ एक ही स्लाइड में मैंने कंप्लीट इसको डिस्कस किया है, सिर्फ एक ही स्लाइड में। वो आपने डाटा याद कर देना है, बट उसकी थ्योरी जो है उसके लिए कम से कम 15-20 स्लाइड्स हैं वो हम पढ़ेंगे। लेकिन एक पेज में सबसे पहले बता दूंगा कि एक पेज में क्या-क्या थ्योरी, हिस्ट्री, जैसे फैक्चुअल डाटा आप हिस्ट्री याद करते हो, ये हुआ उसके बाद ये हुआ, ये, उसके बाद ये हुआ। जैसे फॉर एग्जांपल 1920 में गांधी जी ने क्या किया, 1930 में गांधी जी ने क्या किया, 1942 में गांधी जी ने क्या किया, तो एक फैक्चुअल डाटा है। वैसे ही हिस्ट्री का ये वाला डाटा जो है वो मैंने एक पेज पे बना रखा है, वो आपने एक बार जब नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट होगा फिर डिस्कस करेंगे, वो पढ़ लेना। उसके बाद हम आ, कम से कम 20 स्लाइड्स जो हैं ये पढ़ेंगे और ये हमारा ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद हम जो है वो पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ Cooperative, और जैसे ये ख़त्म होता है और इसके बाद जम्मू कश्मीर का जो है डिटेल में पढ़ेंगे। ये ऑलरेडी पढ़ दिया हमने, लेकिन फिर भी डिटेल में पढ़ेंगे अगेन, ताकि आपकी एमसीक्यू प्रॉब्लम ना हो। इसके अलावा बाकी तो इसके बाद हमारा सिलेबस जो Cooperative का ख़त्म हो जाएगा, जितना भी है वो हम ख़त्म कर लेंगे। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे हिस्ट्री। हिस्ट्री फुल डिटेल जो है वो हम स्टार्ट करने वाले हैं। मॉडर्न हिस्ट्री अच्छे से पढ़ेंगे, एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल तो आती नहीं है, बट मॉडर्न और एंशिएंट हिस्ट्री जो है वो अच्छे से पढ़ेंगे। फिर हम स्टार्ट करेंगे, आई होप करंट अफेयर तो मेरे किसी और चैनल पे चल रहे हैं, ठीक है, वहाँ पे आप करंट अफेयर पढ़ सकते हैं। इसके अलावा करंट अफेयर का जो है वो मोस्टली एमसीक्यू में डालता रहता हूँ टेलीग्राम ग्रुप पे, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लिए कर लें, वो मैंने डिस्क्रिप्शन या फिर इसमें कमेंट बॉक्स में देखें, वहाँ पे मैंने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, क्योंकि रेगुलरली मैं एमसीक्यू डालता रहता हूँ ताकि आपकी प्रैक्टिस जो है वो होती रहे। ओके, आई होप इतना काफ़ी है आज के लिए। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।